तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपकी आंखों से यह पता चल सकता है कि आपकी मृत्यु कब होने वाली है? तो दोस्तों, इस video को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि video खत्म होने से पहले आपको आपके सभी सवालों के जवाब हर बार की तरह जरूर मिल जाएंगे। दोस्तों, आंखें हमारे शरीर का काफ़ी ज़रूरी भाग है, ना सिर्फ देखने के लिए बल्कि हमारे बारे में जानने के लिए भी। आंखों से हम यह जान सकते हैं कि कोई किसी को गुस्से से देख रहा है या फिर प्यार से। इसी बात को ध्यान में रखकर इंग्लैंड के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा algorithm विकसित किया है जो मनुष्य की आंख को देखकर उसकी मौत का साल, दिन तथा पूरा का पूरा समय बता सकता है। यह algorithm मनुष्य की आंखों के रेटिना को स्कैन करके यह बताता है कि वह कब मरने वाला है। दोस्तों, नोट करने वाली बात यह है कि यह algorithm सिर्फ प्राकृतिक डेथ यानी नेचुरल डेथ को ही बताता है, यानी कि जो उम्र बढ़ने के कारण मृत्यु होती है उसी के बारे में यह algorithm बता सकता है। ब्रिटेन के अंदर इस algorithm का परीक्षण 47,000 लोगों के ऊपर किया गया, जिसमें से 1871 लोगों की मौत उसी दिन हुई जिस दिन इस algorithm ने बताया था। इस algorithm को बनाने वाले वैज्ञानिकों से जब पूछा गया कि यह कैसे काम करता है तो उन्होंने जवाब दिया कि जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि मनुष्य को होने वाली बीमारियों का उसके विभिन्न अंगों पर विभिन्न तरह का प्रभाव पड़ता है। उदाहरण के लिए मनुष्य के नाखून से हम किसी भी मनुष्य के बारे में काफ़ी कुछ जान सकते हैं। ठीक इसी तरह मनुष्य की आंखों से हम काफ़ी कुछ जान सकते हैं। समय के साथ मनुष्य बूढ़ा होता जाता है, लेकिन मनुष्य के सभी अंगों पर उसके बढ़ती उम्र का काफ़ी अलग अलग असर पड़ता है। मनुष्य की आंख मानव शरीर का वह अंग है जिस पर बढ़ती उम्र का सबसे ज़्यादा असर होता है, इसलिए 40 साल की उम्र के बाद ज़्यादातर लोगों की आंखें कमज़ोर हो जाती है। मनुष्य की आंख की रेटिना मनुष्य की बढ़ती उम्र के प्रति काफ़ी एक्टिव रहती है, इसीलिए मनुष्य की आंख से हम उसकी उम्र भी पता कर सकते हैं। यह algorithm बस किसी तरह से मनुष्य की आंख के रेटिना को स्कैन करके यह अंदाज़ा लगाता है कि वह कब तक पूरी तरह से खराब होगी, क्योंकि मनुष्य के उम्र का उसकी आंखों पर सीधा सा असर पड़ता है। इसीलिए मनुष्य की आंख पूरी तरह से तभी खराब होती है जब मनुष्य की उम्र काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। इसके अलावा रेटिना पर मनुष्य के दिमागी स्थिति का भी काफ़ी सीधा सा असर पड़ता है, इसलिए मनुष्य की आंख का खराब हो जाने का मतलब है दिमागी स्थिति का खराब हो जाना और उम्र का काफ़ी ज़्यादा हो जाना। साधारण से शब्दों में कहें तो इसका मतलब है मर जाना। तो दोस्तों, अब तक आप यह जान चुके होंगे कि मनुष्य की आंख ना सिर्फ देखने में मदद करती है बल्कि हमारे शरीर के अंदर के रोगों के बारे में जानने में भी मदद करती है और साथ ही हमारे भविष्य के बारे में भी जानने में मदद करती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक, शेयर, कमेंट तथा चैनल को Subscribe जरूर कर दे। तब तक के लिए अलविदा। जल्दी मिलते हैं किसी नए video में किसी नए टॉपिक के साथ।